और इस बीच एक बड़ी खबर अजीद दोबाल एनसे बने रहेंगे तीसरी बार नैशनल सुरक्षा सलाकार बने अजीद दोबाल ये इस वक्ती बड़ी खबर हम आपको बता रहेंगे ये इस वक्ती बड़ी खबर हम आपको बता रहेंगे तीसरी बार भी नैशनल सुरक्ष में जिस तरह के हालात हैं उसको लेकर भी प्रधानमंत्री लगतार रेवी मीटिंग्स भी कर रखें हैं प्रधानमंत्री की तरफ से भी नज़र बनाई जा रखी है लेकिन आप ये जानकारी मिल रही है कि आजी डुबाल को एक्स्टेंशन मिल चुका है वही एनसे बने रहें तीसरी बार नैशनल सुरक्षा सालाकार बने हैं अजी डुबाल और नीट के एक्जाम में धानली को लेकर स्टूडेंट्स का हंगामा लगातार जारी है अमरोहा और शामली में भी नीट स्टूडेंट्स ने हंगामा किया अमरोहा जिला अधिकारी कारेले पर एबी वीपी के कारकरताओं ने नीट परिक्षा में कोई धानली की CBI जाच कराने की मांग को लेकर ग्यापन सौपा है और उदर शामली में छात्रों ने नीट परिक्षा में धानली का आरोफ लगाते हुए दुबारा परिक्षा कराया जाने की मांग की है शामली में छात्रों ने डियम को अपनी मांग का पत्र भी सौपा है प्रधार मंच्री नरेंद्र मोदी के संसिदिय शेत्र वाराट से में स्मार्ट सिटी मिशन ने अनूठी पहल की है शहर में नाइट मार्केट के बाद अब नगर निगन के सयोग से फ्लायवर के नीचे प्लेइंग जोन मनने जा रहा है जिसका 3D मॉडल भी सामने आचुका है और इस प्लेइंग जोन में बच्चे इंडोर गेम्स खेल सकते हैं इस प्लेइंग जोन में शतरंज, कैनम बोर्ट, लूडोर, टेबल टैनिस, जैसे खेलों की सुविधा मिलेगे और इस पर करीब एक करोड रुपे खर्चोंगे ट्रायल के तौर पार वाराटसी के ककरमत्ता फ्लाइवर के नीचे इस प्लेइंग जोन को बनाया जा रहा है प्रियोग सफल रहा, तो देश के दूसरे शहरों में भी फ्लाइवरों के नीचे भी प्लेइंग जोन बनाया जाएंगे प्लाइवर के नीचे आप देखते होंगे कि पहले वहां पर काफी जदा इनक्रूश्मेंट आदिकरमन हुआ करता था यह काफी लंबा करीब 100 मीटर का लंबा फ्लाइवर है यहाँ पर हम लोगों ने एक गेमिंग जोन के नाम से एक पार्क डेवलप कर रहे हैं मानी महापाउर जी के द्वारा इस नमन में निर्देशित किया गया था तो उसका सर्वेवगर कराने के बाद वहां पर बच्चों के लिए हम लोग गेमिंग जोन का निर्मान करना है जो फ्लाइवर के ठीक नीची होगा यह लगभाग इसकी लंबाई लगभाग 100 मीटर है और करीब 10 फिट चौड़ा यह है इसमें मूल भूस विधा हैं बच्चों को खेलने के लिए होगा यह पूरी दरह से पैक होगा वातान पूलित होगा और कुवेट में हुए भयानक अगनीकांड ने पूरे भारत को जग जोर कर रख दिया है क्योंकि इस हासे में जितने भी लोगों ने जान गवाई है उसमें से जादातार भारत के ही है और यही वज़ा है कि भारत सरकार लगातार इस अगनीकांड की मॉनिटरिंग कर रखी है कुवेट में अगनीकांड की क्या कहानी है कौन बेगुनाहू की मौत का गुनहगार है कौन इस मातम का सिम्मेदार है अब राख के धेर से इनही सवालों के जवाब तलाश ये जाने है भारत सरकार लगातार इस मामले पर अपनी नजरें बनाए हुए है खुद पियमो हर घड़ी हर घंटे इस भयानक अगनीकांड की मॉनिटरिंग कर रहा है कुवेद शहर में आग लगने की घटना दुखद है मेरी समवेदनाई उन सभी लोगों के साथ हैं जिन्होंने अपने प्रियजनों को खो दिया है मैं प्रार्थना करता हूँ के घाया लोग जल्द से जल्द ठीक हो जाएं कुवेद में भरतिये दूतावास रिस्थित पर बारीकी से नजर रख रहा है और प्रभावितों की सहयता के लिए वहां के अधिकारियों के साथ मिलकर काम कर रहा है कुवेद टाइम्स की रिपोर्ट के मताबिक इस भयानक हाथसे में अपनी जान गमाने वाले लोगों की तादाद बढ़कर उननचास हुचकी है अभी तक की जानकारी के मताबिक मरने वालों में ज्यादातर भरती हैं मरने वालों के परिजनों को दो-दो लाख रुपए मुआउजे का भी ऐलान कर दिया गया है हम लोगों की सबकी समयतना है उन परिवारों के साथ जिनके लोग वहां थे और इस गटना में उनकी मिर्थ हुई है अभी माने प्रहान मंतीजी ने हम लोगों की बैठक ली है और हम लोगों के पाद जो रिपोर्ट है कि जो गायलें उनकी अच्छे ढंक से देख भाल हो रही है और जिनकी मिर्थ हो गई है उनकी जल्दी से जल्दी उनका इडेंटिफिकेशन का प्रोसेस चालू है उनको जल्दी जल्दी देश ले जाने की तैयारी है दावा किया जा रहा है कि जिस बिल्डिंग में आग लगी वहां 160 से ज्यादा लोग रहते थे इनमें ज्यादा तर भारतिय थे खबर तो ये भी है कि इस हाथसे में मारे गए सबसे ज़्यादा लोग केरल से तालुक रखते हैं यही वज़ा है कि विदेश मंत्री एस जैशंकर ने भी अपनी सम्वेदनाओं को जाहिर किया कुवेर्ट शहर में आग लगने की घटा के खबर सुनकर बहुत दुख हुआ हमारे राजदूत शिविर में गए हैं दुखत रूप से अपनी जान गवाने वालों के परिवारों के प्रती गहरी सम्वेदनाओं घायलों के शिग्र और पूर्ण स्वस्थ होने की कामना करता हूँ हमारा दूतावास इस संबंध में सभी संबंधित लोगों की पूरी सहयता करेगा जानकारी के मुताबिक जिस छे मंजिला इमारत में आग लगी वहां सिलिंडर में धमाका हुआ था जिस वज़े से आग तेजी से फैल्टी गई फिलहाल इस हाथसे का पूरा सच क्या है ये जाँच के बाद ही सामने आएगा लेकिन मौजूदा सच यही है कि इस भयानक हाथसे से कई परिवार मातम में डूबे हुए हैं अब इनीता सलमान खान के घर पर हुई फारिंग मामले में सलमान खान और उनके भाई अरबास खान के बयान दर्च कर लिए गए हैं मॉंबई पोलस ने सलमान खान का बयान कुल नौ पन्नों में और अरबास खान का बयान चार पन्नों में दर्च किया है कहानी अभी खत्म नहीं हुई है सलमान खान के खत्म पर हुई फाइरिंग मामले में अभी भी मुंबाई क्राइम ब्रांच की जांच जारी है और इसी जांच के तहट मुंबाई पुलिस ने सलमान खान और उनके भाई अर्बास खान के बयान दर्ज किये मुंबाई पुलिस के सवाल सलमान खान के जवाब सलमान और अरबास से पूछे 150 सवाल फाइरिंग से कुछ घंटे पहले हो रही थी पाटी उस दिन जब फाइरिंग हुई उससे कुछ घंटे पहले ही सलमान खान के घर पर पाटी चल रही थी और जब फाइरिंग हुई सल्मान खान अपने उसी घर में सोय हुए थे इतना ही नहीं फाइरिंग होते ही सल्मान खान की मींद तूट गई चार जोन को मुंबई पुलिस ने चार घंटे तक सल्मान खान से और दो घंटे तक अरबास खान से कोल 150 सवाल किये और उन सवालों की जवाब में जो बायानात सामने आए वो चौंकाने वाले हैं और सल्मान के हर एक चहने वाले को डरा देने वाले हैं क्योंकि जब फायरिंग हुई उस वक्त सल्मान खान अपने खर में ही मौजूद थे और आगे की जो जानकारी सल्मान खान ने मुंबई बुलिस को दी वो सुनेंगे तो हैरान रह जाएंगे फाइरिंग वाले देन 14 अप्रेल को अपने घर में मौजूद थे सल्मान खान फाइरिंग से कुछ देर पहले सल्मान खान के घर में पार्थी चल रही थी फाइरिंग की आवाज सुनकर अचानक सल्मान खान की नींद तूटी सल्मान तुरंट अपनी बालकनी पहुचे और गोलियों के निश्यान देखे सल्मान खान ने उस वक्त गेट पर सुरक्षा कर्मी की ओर भी देखा फायरिंग के वक्त सल्मान का परिवार भी गेलेक्सी अपार्टमेंट में था सल्मान के मुताबिक फायरिंग से पहले उन्हें कोई थमकी नहीं मिली थी सल्मान ने बताया कि उन्हें लॉरंस विश्णोई गैंक से वसूली की कोई कॉल नहीं मिली सल्मान ने मुंबई पुलिस से कहा कि उनकी जान को खत्रा है मुंबई क्राइम ब्रांच ने सल्मान खान के भाई अर्वास खान का बयान इस मामले में एक गवाह के तौर पर दर्ज किया है अर्वास खान से फारिंग वाली घटना के साथ साथ पिछले दुनों धमकी भरा लेटर मिलने पर भी सवाल पूछे गए 4 जुन को 12 वजे सल्मान खान के खट पर उनका बयान दज किया गया क्राइम ब्रांच ही चार अफ़सरों ने तोफैर 12 वजे से शाम 6 बजे तक सल्मान और अर्वास से सवाल किये सलमान खान फारिंग मामले में मुंबाई क्राइम ब्रांच ने लॉरंस बिश्णोई को मुख्य आरोपी बनाया है लॉरंस बिश्णोई की कस्टेडी के लिए कानूनी प्रक्रिया शुरू कर दी गई है अगले हफते मुंबाई क्राइम ब्रांच लॉरेंस की कस्टिडी के लिए कोट का दर्वाजा खटकटाने की तैयारी में हैं। क्राइम ब्रांच सूतरों के मताभी लॉरेंस को जल्द मुंबाई लाया जा सकता है। लॉरेंस बिश्णॉई फिलहाल गुजुराथ की सावर मती जेल में बंद है। मुंबाई पॉलस के मताभिक सल्मान खान के घर फाइरिंग मामले का मस्टर माइंड है। लॉरेंस बिश्णॉई खबर जारी रोगेंगे एक छोटी सब्रिक के लिए